हेलो बच्चों, welcome to our YouTube channel. तो आज हम करेंगे स्टैंडर्ड 10th Maths 1 Algebra का चैप्टर नंबर 4, जिसका नाम है Financial Planning. हम लोगों ने इसका एक प्रैक्टिस सेट, Practice Set 4.1 already upload कर दिया है। आज हम करेंगे Practice Set 4.2, जिसके lecture 1 में मैंने क्वेश्चन 1 एंड 2 आपको कराया था, प्लस ये प्रैक्टिस सेट में जो बेसिक कॉन्सेप्ट्स यूज होने वाले हैं, जो trading in chain, GST chain में कैसे लगता है वो हमने देखा था, वो यूज करके आगे के क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। अगर आगे के लेक्चर्स नहीं देखे हैं तो अभी जाके देख लीजिए, because अगर आप डायरेक्टली ये lecture देखोगे तो आपको ये चैप्टर डिफिकल्ट लगेगा, जो ये बिल्कुल भी नहीं है। ये बहुत ईजी चैप्टर है, प्लस ये चैप्टर के प्रैक्टिकल एप्लीकेशंस भी हैं। ठीक है, तो अगर आगे के वीडियोस देखने हैं तो यहाँ पे राइट साइड में ऊपर कॉर्नर पे लिंक आएगा, उस पर क्लिक कीजिए, आपको लाइन वाइज अलजेब्रा के सारे वीडियोस मिल जाएंगे। चलो शुरू करते हैं। थर्ड क्वेश्चन में दिया है, Aamir enterprise purchased chocolate sauce bottles and paid GST of rupees 3800। Chocolate sauce bottles कितने के लिए वो उसने नहीं बताया, लेकिन इतना बताया है कि GST कितना भरा उसने, 3800। ठीक है, उसने किसी से तो लिया, उसको उसने इतना GST भर दिया। He sold those bottles to Akbari brothers, Akbari Bros, Bros is short form for brothers, and collected GST of rupees 4100। अभी इसने आमिर एंटरप्राइज ने अकबरी ब्रदर्स को बेच दिया, ठीक है, अभी अकबरी ब्रदर्स को फ्री में नहीं बेचा, कुछ तो प्राइस पे बेचा, और उसके साथ टैक्स भी कलेक्ट किया होगा, तो उसने GST कितना लिया उससे, 4100। Mayank food corner purchase these bottles from Akbari Bros और अकबरी ब्रदर्स। अभी तीसरा आया है मयंक फूड कॉर्नर, उसने कितना भरा GST, 4500। किसको, अकबरी ब्रदर्स को। Find the amount of GST payable at every stage of trading and hence find payable CGST and SGST. एक बार GST मिल गया अपने को तो अपने को पता है CGST SGST तो उसका आधा आधा होगा, ये जुड़वा बच्चे हैं ना उसके, ठीक है। तो ये क्वेश्चन का छोड़ दो, अपना मेन क्वेश्चन है find the amount of GST payable at every stage of trading. ठीक है, तो तीन है ना यहाँ पे, Aamir enterprise, Akbari brothers, Mayank food corner. ठीक है, तो अपन क्या करते हैं, ऐसे बना देते हैं कि किसी ने तो, अब कौन वो अपने को नहीं पता, किसी ने तो आमिर एंटरप्राइज को कुछ माल बेचा, आमिर ने वो अकबरी को बेचा, अकबरी ने वो मयंक को बेचा। ठीक है, अब हर जगह जब ये माल बेचेगा, जब ये इधर कोई बंदा था उसने आमिर को माल बेचा तो आमिर उसको GST देगा ना, तो हर जगह GST तो कलेक्ट होगा, करेक्ट। मयंक फूड कॉर्नर इसको GST देगा, अकबरी इसको देगा, आमिर उसने जिससे लिया उसको देगा। इतना समझ में आया? कितना GST दिया हुआ है देखो यहाँ पे, मयंक फूड कॉर्नर ने अकबरी ब्रदर्स को 4500 का GST दिया है, दिख रहा है यहाँ पे। वैसे ही अकबरी ब्रदर्स ने आमिर को कितना दिया, GST ऑफ 4100। वैसे ही आमिर एंटरप्राइज ने कितना दिया था GST, 3800। ओके, अब ये बहुत ही सिंपल वे में क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। आमिर एंटरप्राइज ने 3800 GST खुद के जेब में से दिया। याद रखना है, ये जो बीच में बिजनेस वाले लोग हैं ना, ये लोग GST खुद से नहीं भरते, ये लोग कस्टमर से ही लेते हैं एंड में। तो ये 3800 स्टार्ट में भले उसने भरा हो, लेकिन वो वापस तो लेने ही वाला है। तो जैसे ही अकबरी ब्रदर्स ने उसको 4100 दिया, वो क्या करेगा, ये 4100 में से 3800 अपनी जेब में डाल देगा, ठीक है। और बचा कितना, 4100 माइनस 3800, ये जो बचा वो वो भरेगा गवर्नमेंट को। कितना है, 4100 माइनस 3800 कितना होता है, 300 रुपीज। वैसे ही जब अकबरी ब्रदर्स ने 4100 भरा आमिर एंटरप्राइज को GST, तो उसको पता है कि ये तो उसको वापस आने ही वाला है। जब उसने माल मयंक फूड कॉर्नर को बेचा तो मयंक से उसने 4500 GST लिया। अब क्या करेगा, जैसे ही 4500 मिला उसने अपना 4100 अपनी जेब में डाल दिया, ठीक है। तो क्या बचेगा, 4500 में से 4100 निकालो तो कितना बचेगा उसके पास, 4500 में से उसने अपनी जेब में 4100 डाल दिया तो बचा 400 रुपीज। ये वो गवर्नमेंट को भरेगा, ठीक है। अब तक मयंक फूड कॉर्नर ने ये माल बेचा नहीं है, एटलीस्ट हमको तो नहीं दिख रहा उसने बेचा, ठीक है। अगर उसने बेचा होता तो ठीक है, अपने को पता चल जाता, लेकिन उसने नहीं बेचा अब तक, तो यही बिजनेस यहाँ पे खत्म होता है। तो टोटल GST कितना गया, find the amount of GST payable at every stage of trading. ये वाली स्टेज पे 300 गया, ये वाली स्टेज पे 400 गया, ठीक है। बस यही फाइंड करना था। फिगर में इतना ज्यादा सिंपल वे में हो जाता है, ये एरोज वगैरह बनाने में टाइम लगेगा, लेकिन एक बार आप फिगर बनाना सीख जाओगे ना तो मिस्टेक होने का चांस ही नहीं, ठीक है। आपको पता है कोई भी अपने जेब से GST निकाल के नहीं भरने वाला, स्टार्ट में भरेगा लेकिन वो वापस ले लेगा, तो जब वापस लेगा तो जो एक्स्ट्रा आया वो गवर्नमेंट को भरेगा, ठीक है। तो इसको 300 रुपया एक्स्ट्रा मिला था, उसने गवर्नमेंट को भर दिया। इसको अकबरी को 400 रुपया मिला था, वो उसने गवर्नमेंट को भर दिया, ठीक है। अब इसमें CGST SGST की चेन बनानी है, टेबल बनाना है, वो टेबल मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो इतना सिंपली ऐसे लिख के नहीं कर सकते, आपको output, input, input tax credit जो हमने पहले दो क्वेश्चन में लिखा वो सब लिखना पड़ेगा, फिर GST payable निकालना पड़ेगा। CGST SGST हम लोग लास्ट स्टेप में डिवाइड बाय 2 करके निकाल लेंगे और इसका टेबल बना के इसका आंसर कैसे लिखना है वो मैं आपको फेयर में बता दूंगा। लेकिन सोल्यूशन रफ में आपको समझ में आया कि हमने वैल्यूज कैसे निकाली, एकदम सिंपल है ना। कॉन्सेप्चुअली अगर आपने ये एक बार बना दिया चार्ट तो आप कोई भी क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो, भले ना ऐसे बीच में 10 डब्बे आ गए अपने को क्या फर्क पड़ता है, इधर जो GST आया इधर जो भरा था माइनस करके हम गवर्नमेंट को भर देंगे, वही तो है, करेक्ट। चलो देखते हैं इसको फेयर में कैसे लिखेंगे।
ये ऐसे आएगा फेयर में। मैं अज्यूम कर रहा हूं आपने पहले दो क्वेश्चंस अच्छे से प्रैक्टिस किए और लिखे अपने नोटबुक में। तो पहले मैं आमिर एंटरप्राइज का बिजनेस सॉल्व कर रहा हूं। उसका Output Tax कितना आया? 4100। उसका Output Tax क्यों बोलते हैं? क्योंकि आमिर एंटरप्राइज ने जब बेचा, उसकी दुकान से बाहर निकाला, आउटपुट, ठीक है, तो तब उसने ये टैक्स कलेक्ट किया था, इसलिए उसका Output Tax. ये 3800 उसने कब भरा था? जब माल उसने अपनी दुकान के अंदर लिया, इनपुट अंदर आया, ठीक है, इसलिए उसको बोलते हैं Input Tax. जो Input Tax होता है उसी को क्या बोलते हैं? ITC, Input Tax Credit, याद है ना, फॉर आमिर एंटरप्राइज। ये फॉर आमिर एंटरप्राइज अभी आपको समझेगा इसकी इंपॉर्टेंस क्या है, क्योंकि यहाँ पे इसका भी ITC आने वाला है, ठीक है। काफी जगह सिर्फ ITC लिखा होगा, खाली ITC मत लिखो, हमेशा जो मर्चेंट है, कंपनी है, इंडिविजुअल है, उसका नाम लिख दो। ITC फॉर आमिर एंटरप्राइज कितना होगा? जो उसका Input Tax है वही उसका ITC होगा। GST payable कितना होगा? जो Output Tax है उसमें से ITC माइनस कर देंगे, 4100 minus 3800 which is nothing but rupees 300। इतना सिंपल मैंने रफ में आपको एरो डाल के बताया था, दिख रहा है कितना लिखना पड़ रहा है, इतनी सारी लाइंस लिखनी पड़ रही है, लेकिन लिखनी पड़ेगी। और ये सेम स्टेप है जो पहले दो क्वेश्चन में थे, कुछ भी नया नहीं है, एक वर्ड यहाँ पे नया नहीं लिखा है मैंने। हाँ, आमिर एंटरप्राइज नया वर्ड है, बाकी तो सब हमने ऑलरेडी यूज किया हुआ है, ठीक है। सेम वे में जब मैं अकबरी ब्रदर्स के लिए लिखूंगा तो अकबरी ब्रदर्स ने ये माल यहाँ पे अंदर लिया, तब उसने ये टैक्स भरा था। अकबरी ब्रदर्स ने यहाँ पे माल बेचा, आउटपुट, जब ये माल बेचा तब ये टैक्स कलेक्ट किया था, तो उसके लिए Output Tax क्या होगा? 4500। Input Tax क्या होगा? 4100। तो लिखेंगे कैसे? मैंने एक हेडिंग दे दी फॉर अकबरी ब्रदर्स, उसका Output Tax आ गया 4500, Input Tax आ गया 4100। जो Input Tax है वही उसका ITC होगा। ITC फॉर अकबरी ब्रदर्स क्या आ गया? 4100। तो GST payable क्या आया? Output tax minus ITC. Output tax है 4500, ITC कितना है? 4100। सब्स्टिट्यूट किया, 4500 माइनस 4100 आ जाएगा रुपीज 400। तो आपने दोनों जगह GST payable कितना आया आपने बता दिया चेन में। ओके, तो उसने पूछा था find the amount of GST payable at every stage of trading, ये हमने बता दिया, and hence find payable CGST and SGST. ये काफी सिंपल है। अब सीजीएसटी SGST क्या होता है हमको पता है, it is GST payable upon 2। तो आमिर एंटरप्राइज ने 300 रुपया GST भरा था, तो मैं बोल सकता हूँ CGST equal to SGST equal to GST payable upon 2। ये फॉर्मूला हमको पता है, GST 300 है divide by 2 which is rupees 150, ठीक है। तो अगर GST 300 भरा है मतलब वो सीजीएसटी 150 और SGST 150, दोनों 150 150 भरेगा। सिमिलरली अकबर के लिए क्या आएगा बताओ? अकबरी ब्रदर्स ने 400 भरा था ना, तो 400 डिवाइड बाई 2 जब आप करेंगे तो 200 आएगा ना। कट करके बताऊं क्या ये कि इतना तो आता है, टू वन जार और ये हो जाएगा टू टू जार फोर जीरो जीरो। सिमिलरली यहाँ पे भी ऐसे ही था, टू वन जार टू वन जार टू, टेन आया, टू फाइव जार टेन, टू जीरो जार जीरो। तो इससे हम लोगों को पता चल गया कि सीजीएसटी SGST पहले केस में डेढ़ सौ डेढ़ सौ रुपया है और सेकंड केस में 200 रुपया, ठीक है।
आया समझ में? तो फाइनल आंसर कैसे लिखेंगे इसका हम लोग? फाइनल आंसर ऐसे लिख सकते हैं, GST payable by Aamir Enterprises rupees 300 and CGST and SGST is rupees 150 each. GST payable by Akbari Bros is 400 and CGST and SGST is rupees 200 each. ठीक है, जो हमने फाइनल आंसर निकाला, दो चीजें उसने पूछी थी, दोनों लिखनी है, नहीं तो आपको फुल मार्क्स नहीं मिलेंगे। यही सेम आंसर अगर आपको टेबल फॉर्म में लिखना है तो आप ऐसे लिख सकते हो। कंपनी का नाम, GST payable, CGST payable, SGST payable. Company कौन कौन सी? आमिर एंटरप्राइज, अकबरी ब्रदर्स और टोटल। आमिर एंटरप्राइज ने GST कितना भरा? 300, अकबरी ने 400। सीजीएसटी और एसजीएसटी तो आधा आधा होता है, तो 300 का आधा 150, 150 और यहाँ पे 400 का आधा 200, 200। टोटल निकालो, इन दोनों का मिला के 700, इन दोनों का मिला के 350, इन दोनों का मिला के 350, ऐसे ही आएगा ना, बिकॉज ये जो 700 GST आ रहा है उसमें से आधा सीजीएसटी होगा 350 एंड 350 आधा एसजीएसटी होगा। तो ऐसे भी आंसर लिख सकते हो। बहुत टाइम जाएगा ये बनाने में, अगर नहीं लिखना है तो आंसर ऐसे लिख दो, फुल मार्क्स मिलेंगे आपको। दोनों में से कोई भी आप फाइनल आंसर लिख सकते हो, ठीक है, दोनों नहीं लिखना, टाइम है तो भी मत लिखना, ओके। तो ये हो गया इसका सोल्यूशन। डायग्राम में कितना सिंपल वे में समझ गया था कि कैसे करना है, लिखने के लिए कितना कुछ लिखना पड़ता है ना, ये तो हमेशा की कहानी है, क्योंकि कहानी के ही मार्क्स मिलते हैं, ठीक है। तो चलो ये पूरा फटाफट से कॉपी करो, अभी के अभी कॉपी करना है, पॉज कर करके आगे बढ़ सकते हो। डन। ये इसका फर्स्ट पेज था, ये इसका सेकंड पेज, ये इसका नीचे का पार्ट। हर पार्ट पे पॉज करके आप कॉपी कर सकते हो। डन। नेक्स्ट करते हैं। फोर्थ क्वेश्चन में दिया है Malik gas agency Chandigarh union territory. ये ब्रैकेट में चंडीगढ़ यूनियन टेरिटरी इसलिए दिया है बिकॉज एक वर्ड चेंज होने वाला है, टेंशन मतलब लास्ट में बता दूंगा क्या है। Purchase some gas cylinders for industrial use for rupees 24,500। उसने कुछ तो माल खरीदा, गैस सिलेंडर है, बॉम्ब है, अपने को फर्क नहीं पड़ता। उसने कितने में लिया? 24,500 में, and sold them to the local customers for 26,500। Profit बना के उसने बेच दिया। अभी खरीद रहा है, बेच रहा है, कुछ तो GST भरना पड़ेगा ना। वो बोल रहा है find the GST to be paid at the rate of 5%, GST to be paid at the rate of 5% and hence the CGST and UTGST to be paid. यार देखो, इसके पहले सीजीएसटी और एसजीएसटी था। एस क्यों होता था? बिकॉज एस मतलब स्टेट होता था। अब ये चंडीगढ़ क्या है? यूनियन टेरिटरी है, पता है ना? यूनियन टेरिटरी क्या होता है पता है ना? डायरेक्टली सेंटर के कंट्रोल में, ठीक है। तो सीजीएसटी और एसजीएसटी की जगह पे वर्ड चेंज हो जाएगा यूटी, ठीक है, union territory goods and service tax, बस वही डिफरेंस है। उन लोगों ने हिंट में दिया हुआ है for union territories there is UTGST instead of SGST। सिर्फ वर्ड चेंज होगा, कैलकुलेशन में कोई फर्क नहीं पड़ेगा।
तो अब यहाँ पे क्या किया उसने, GST कितना भरा वो बताने के बदले वो चेक करा है कि चलो चेक करते हैं इन बच्चों को परसेंटेज निकालने आता है कि नहीं। फाइव परसेंट दे दिया, ठीक है, आपको अभी परसेंटेज कैलकुलेट करके GST कैलकुलेट करना पड़ेगा, बस इतना टाइम पास क्वेश्चन है। तो पहले मलिक गैस एजेंसी का बिजनेस है, उसने क्या किया, उसने कुछ माल खरीदा ट्वेंटी फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड में, फिर उसने वही माल बेच दिया ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड फाइव हंड्रेड में। ऐसे ही तो बेच नहीं सकता, GST भरना पड़ेगा। GST कितना है, फाइव परसेंट। ये फाइव परसेंट GST किस पे है, फाइव परसेंट GST इस चीज पर आएगा ना, तो मैं बोल सकता हूं फाइव परसेंट GST ऑफ twenty six thousand five hundred. जब ये कलेक्ट करेगा, जब ये खुद खरीद रहा था तब क्या करेगा, फाइव परसेंट GST भरेगा, कितने पे, ट्वेंटी फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड, क्योंकि उसने ट्वेंटी फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड में लिया हुआ है। तो इसका वैल्यू निकालेंगे, इसका वैल्यू निकालेंगे, हमको पता चल जाएगा उसने GST कितना भरा। फाइव परसेंट ऑफ ट्वेंटी फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड मतलब क्या, फाइव अपॉन हंड्रेड, करेक्ट, ऑफ मतलब मल्टीप्लाई कितना, twenty four thousand five hundred, zero zero cut, zero zero cut, ये मल्टीप्लाई करके कुछ वैल्यू आ जाएगा। कितना आएगा देखो अच्छे से, फाइव इंटू टू हंड्रेड मतलब थाउजेंड, फोर्टी फाइव ज़ार टू हंड्रेड मतलब ट्वेल्व हंड्रेड, और फाइव फाइव ज़ार ट्वेंटी फाइव मतलब वन टू टू फाइव, ठीक है। सिमिलरली जब यहाँ पे कैलकुलेट करूंगा तो क्या मिलेगा, five upon hundred into two sixty five, क्या आ जाएगा यहाँ पे, zero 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 cut, five into two sixty five, twenty six five ज़ार वन थर्टी होता है, तो थर्टीन हंड्रेड, फाइव फाइव ज़ार ट्वेंटी फाइव मतलब वन थ्री टू फाइव। आप कैलकुलेशन रफ में कर सकते हो, ठीक है, ये मैं ऐसे ही बता रहा हूँ। तो जब मलिक गैस एजेंसी ने माल खरीदा तो GST कितना भरा, वन टू टू फाइव। जब उसने माल बेचा तो GST कितना कलेक्ट किया, थर्टीन ट्वेंटी फाइव। वो क्या बोलेगा, भाई ये थर्टीन ट्वेंटी फाइव पूरा गवर्नमेंट को नहीं दूंगा क्योंकि मैंने बारह सौ पच्चीस तो GST ऑलरेडी भर दिया है, तो थर्टीन ट्वेंटी फाइव में से बारह सौ पच्चीस पहले मैं निकाल लूंगा। तो जब इसमें से ट्वेल्व ट्वेंटी फाइव निकालोगे तो सिर्फ सौ रुपया बचेगा, ये सौ रुपया वो GST भरेगा, ठीक है। बट उसने बोला है सीजीएसटी और यूटीजीएसटी निकालो। ये यूटी मतलब ऐसी होता है, ठीक है, टेंशन मतलब सेम है, खाली वर्ड अलग है यूटी। तो सौ रुपए में से दोनों इक्वल इक्वल मतलब कितना होगा, पचास रुपया ये, पचास रुपया ये, खत्म, आंसर आ गया। आया समझ में? तो ये क्वेश्चन में डिफरेंस क्या था, एक तो एक ही दुकान थी, ठीक है, आमिर अकबर ये सब में तो दो दो दुकान थी, तो काम ऑलरेडी सिंपल हो गया। खाली यहाँ पे डायरेक्ट GST देने के जगह उसने आपको परसेंटेज कैलकुलेट करने को बोला, चेक किया कि आपको परसेंटेज निकालना आता है कि नहीं, वो तो आता है, डन। बट जब लिखेंगे तो सब लिखना पड़ेगा कि output tax, input, ITC, divide by two, है ना। पर लॉजिक समझा, कॉन्सेप्ट समझ गया ना। चलो देखते हैं इसको फेयर में कैसे करेंगे। तो फेयर में इसका सोल्यूशन ऐसे आएगा, पूरा आपको बताना पड़ेगा कि टैक्स कैसे कैलकुलेट किया, किसको Output Tax बोलते हैं, देख लो यहाँ पे Output Tax, ये डायग्राम तो मैंने आपको समझा दिया। Output Tax क्या है, जब उसने माल बेचा अपनी दुकान से बाहर निकाला आउट, तो 5% ऑफ 26,500, 5% मतलब फाइव अपॉन हंड्रेड, टू थ्री, ये तो ऐसे ही आएगा 26,500, zero zero cut, zero zero cut, five into two sixty five मैंने यहाँ पे कैलकुलेट करके बता दिया, आपका काम हो गया 1325। सिमिलरली Input Tax आएगा 5% ऑफ 24,500, zero zero cut, zero zero cut, five into two forty five calculate करके बताया 1225। ITC क्या होगा, जो Input Tax है वही ITC होगा मलिक एजेंसी के लिए, ठीक है, Malik gas agency. GST payable का फॉर्मूला है Output Tax minus ITC, Output Tax 1325, ITC एक 1225, माइनस किया, आंसर आया 100। क्या पूछा है, CGST एंड यूटीजीएसटी। यहाँ पे कंफ्यूजन होता है यार, हमेशा एस लिखते थे, उसने खुद ही बोला है चंडीगढ़ एक यूनियन टेरिटरी है, स्टेट नहीं है, तो स्टेट के जगह पे यूटी आ जाएगा, ठीक है। Equal to GST payable upon 2, GST था 100 रुपए अपॉन 2, जब आप इसको कट करेंगे तो क्या मिलेगा आपको, टू वन जार और ये two five jar ten, two zero jar zero, तो आ गया fifty upon one which is fifty rupees, खत्म, दोनों फिफ्टी फिफ्टी। तो GST to be paid is rupees hundred and the CGST and UTGST to be paid is rupees fifty each, ठीक है। टोटल 100 रुपया है, उसमें से 50 रुपया किसको जाएगा, सीजीएसटी को, और 50 रुपया यूटीजीएसटी को। ऐसे आ गया पूरा सोल्यूशन। ये रफ वर्क है, साइड में क्या हुआ है आपके लिए, एकदम स्पून फीड करके सिखा रहा हूं आपको, इसके लिए नहीं कि आप कॉपी करें और ध्यान ना दें, पर एक एक वर्ड आपको समझ में आ जाए। यहाँ पे पूरे पेज पे एक ऐसी चीज नहीं होनी चाहिए जो आपको नहीं समझी। अगर ऐसा है तो रिवाइंड करके फिर से देखो, क्योंकि मैं एक एक क्वेश्चन इतनी देर तक इसलिए सिखाता हूं ताकि आपको बार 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 रिवाइज ना करना पड़े। नहीं तो काफी लोग कैसे ये सेम क्वेश्चन मैं 2 मिनट में करा दूं आपको, ठीक है, खाली ये डायग्राम एक्सप्लेन कर दूं और बोलो हाँ ठीक है अभी कर लो खुद से, बट लिखना कैसे है वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है। मार्क्स आपको स्टेप्स के मिलते हैं, तो ये सारे स्टेप्स है, हर एक वर्ड का मतलब समझना है, वीडियो रिवाइंड करके देखना है अगर नहीं समझा तो। फटाफट से कॉपी करो और ये बनाना है, बार बार मुझे पूछना मत सर ये बनाए कि नहीं बनाए, हमेशा बनाना है। टीचर ये देखेगी ना तो आपको बहुत अच्छे मार्क्स मिलेंगे, because teacher को भी समझ में आएगा कि इसको फ्लो समझ में आता है कि एग्जैक्टली बिजनेस हो क्या रहा है, खाली रट्टा नहीं मारा है इसने कि फॉर्मूला क्या है, Output Tax इसको बोलते हैं, है ना। हो गया कॉपी, डन। नेक्स्ट करते हैं। फिफ्थ क्वेश्चन में दिया है मेसर्स ब्यूटी प्रोडक्ट्स, ये एम ओब्लिक एस जो है इसको मेसर्स प्रोनाउंस करते हैं, आप मिस भी बोल दो चलेगा, एम एस बोल दो तो भी चलेगा, क्या बोलते हैं उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। Paid 18% GST on cosmetics worth rupees 6000, कुछ माल खरीदा कॉस्मेटिक्स और उस पर 18% GST भर दिया। And sold to a customer for rupees 10,000, मस्त प्रॉफिट बनाया इसने, 10,000 रुपए में कस्टमर को बेच दिया। What the amounts of CGST and SGST shown in the tax invoice issued? क्या टाइम पास कर रहा है ये तो बहुत ही इजी क्वेश्चन है, 4.1 का क्वेश्चन हो गया ये, क्योंकि वो क्या बोल रहा है, टैक्स इनवॉइस मतलब उसने एक बिल बनाया होगा, ठीक है, ये जो ब्यूटी प्रोडक्ट्स वाले हैं इन्होंने बिल बनाया होगा जब कस्टमर को 10,000 रुपए में ये माल बेचा।
अब GST 18% लगा है तो ये इनवॉइस में 18% GST लगेगा, किसके ऊपर? ये दस हजार रुपए के ऊपर। तो वो बोल रहा है ये जो GST लगा वो कैलकुलेट नहीं करना, आपको सीजीएसटी और SGST बताना है कि ये इसमें टैक्स इनवॉइस में कितना आएगा। क्या टाइम पास क्वेश्चन है। कुछ यहाँ पे आपको Input Tax Credit वगैरह फाइंड ही नहीं करना, ये सिर्फ कंफ्यूज करने के लिए डेटा दिया गया है, ठीक है। अब ऊपर Practice Set 4.2 लिखा है तो बच्चे बोलेंगे अरे नहीं यार ये तो बहुत डेंजरस होगा, ITC निकालना पड़ेगा, लेकिन पूछा ही नहीं है वो सब, सीधा सीजीएसटी और SGST पूछा हुआ है। तो मैं क्या बोलूंगा, दस हजार पे अठारह परसेंट GST, राइट, तो क्या आ जाएगा 18% ऑफ 10,000 रुपीज। 18% मतलब 18 अपॉन 100, ऑफ मतलब मल्टीप्लाई 10,000, 0 0 कट, 18 इंटू 100 आ जाएगा 1800। ये क्या है भाई? ये है GST, ठीक है, GST है 18%। उसने पूछा है सीजीएसटी SGST, अपन क्या बोलेंगे CGST equal to SGST equal to GST payable upon 2। ये रफ है इसलिए पूरा नहीं लिख रहा। GST था अठारह सौ रुपये अपॉन टू, टू वन जार टू नाइन जार एटीन, जीरो जीरो आ गया नाइन हंड्रेड रुपीज। सीजीएसटी और SGST नाइन हंड्रेड रुपीज है। बस इतना सा क्वेश्चन है ये। फिफ्थ क्वेश्चन नंबर में इतना टाइम पास क्वेश्चन दिया ताकि आप डर के ऐसा सोचे कि इसमें तो कुछ अलग ही करना होगा, ठीक है। ये छह हजार रुपया यूज ही नहीं किया, उसने पूछा नहीं है Input Tax Credit कितना है या गवर्नमेंट को GST कितना भरा जाएगा। उसने पूछा टैक्स इनवॉइस जो इशू किया मैंने, ये कंपनी ने जो टैक्स इनवॉइस कस्टमर को दिया उस पर कितना GST बताएंगे, तो उस पर इतना नौ सौ रुपया सीजीएसटी और नौ सौ रुपया SGST बताएंगे। आया समझ में? फेयर में कैसे करेंगे देखो, छोटा सा क्यूट सा सोल्यूशन आएगा। मैंने ये फिगर बना के दिया है ताकि आपको समझे कि ये चीज पूछी ही नहीं, उसने टैक्स इनवॉइस में सीजीएसटी और SGST कितना आएगा वो पूछा है, ठीक है। GST कितना भरा जाएगा गवर्नमेंट को वो पूछा ही नहीं है। तो Output Tax क्या होगा, जो टैक्स इसने ये माल जब बेचा तब कलेक्ट किया, कितना आता है 18% ऑफ 10,000 which is 18 upon 10,000 which is 1800, और यही टैक्स है, ठीक है, यही टैक्स उसने इनवॉइस पे दिखाना है। इनवॉइस पे ये जो यहाँ पे गवर्नमेंट को भरा वो वाला नहीं आता, इनवॉइस पे जो यहाँ पे इसको कस्टमर को बेचा, अगर कस्टमर को दिखा कि ये मेरे से 1800 कलेक्ट कर रहा है लेकिन गवर्नमेंट को तो कम पैसा भर रहा है, तो चलेगा क्या? नहीं चलेगा। कस्टमर को वही चीज का इनवॉइस देना होता है जितना उससे कलेक्ट किया होता है। तो दस हजार रुपया प्लस अठारह परसेंट उस पर कलेक्ट किया था, तो अठारह सौ दिखना चाहिए। अठारह सौ कैसे दिखेगा? CGST on invoice equal to SGST on invoice. ये ऑन इनवॉइस लिखा है ताकि आपको समझे। Output tax upon two, eighteen hundred upon two which is nine hundred. तो हम लोग बोल सकते हैं amount of CGST and SGST on the tax invoice is rupees nine hundred each. खत्म।
आया समझ में? या Output Tax के यहाँ पे GST भी लिखते ना तो चलता, बट अगर इसमें पूछते कि गवर्नमेंट को कितना GST जाएगा तो यहाँ पे आपको 18% ऑफ 6000 कैलकुलेट करना पड़ता, ठीक है। कितना आता वो, एटीन सिक्स जार हंड्रेड एंड एट, तो 1080 आता आपको। वो 1080 आता, वो आप इधर जितना भरा 1800 उसमें से माइनस कर लेते, ठीक है, और 1800 में से 1080 माइनस करके जो आता वो गवर्नमेंट को भरते, क्योंकि ये वाला GST भी ये भरेगा ही। ये जो एमएस ब्यूटी प्रोडक्ट्स है इसने ये GST भरा है, लेकिन ये क्वेश्चन में GST payable पूछा ही नहीं है। जो पूछा नहीं है वो अगर आपने इसको बताया तो मार्क्स नहीं मिलेंगे। आप सोचेंगे अरे क्यों नहीं मिलेंगे यार, तुमको ये पूछा और आपने यहाँ पे आंसर में लिखा बांग्लादेश का कैपिटल ढाका है, उसका मार्क्स क्यों मिलेगा यार, पूछा ही नहीं है तुमको। ऐसे ही अगर ये नहीं पूछा और वो लिखा तो उसका मार्क्स नहीं मिलेगा। आया समझ में? पूछा क्या है कि टैक्स इनवॉइस पे क्या प्रिंट होके आएगा। तो जब एमएस ब्यूटी प्रोडक्ट से टैक्स इनवॉइस बनाएगा तो उस पर प्रिंट होके आएगा नाइन हंड्रेड रुपीज CGST और नाइन हंड्रेड रुपीज SGST। डन, समझ में आया? टैक्स इनवॉइस मतलब बिल, जो दुकान वाला आपको बिल देता है उसको टैक्स इनवॉइस बोलते हैं। चलो फटाफट से कॉपी करो, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, not because of the difficulty level, because of the difference in the question. They have not asked you GST payable, they have asked you what will be printed on the tax invoice. चलो कॉपी करो फटाफट से, नहीं समझा फिर से रिपीट करो, आगे जाके देखो, बट ये क्वेश्चन समझना है। डन। सिक्स्थ क्वेश्चन में दिया है prepare business to consumer tax invoice using given information. Business to consumer मतलब जब आप दुकान पे जाते हैं, सपोज आप डीमार्ट में गए या कोई भी सुपरमार्केट में गए, वो लोग जो आपको बिल देते हैं ना, आप कंज्यूमर है वो बिजनेस है, तो वो जो बिल देते हैं उसको बोलते हैं business to consumer tax invoice, ठीक है। तो आपको वैसा एक बिल बनाना है sample. Write the name of the supplier, address, state, date, invoice number, GSTIN etcetera as per your choice. आपके मन में जो आए आप लिखिए, मैं मस्त वाला आपको बना के देता हूं, आप वो लिख लो। आपके खुद के नाम की दुकान बनानी है वो लिख लो। तो सप्लायर में क्या क्या लिखना है, उसका नाम, उसका एड्रेस, उसका स्टेट, कौन सी तारीख को माल बेचा, इनवॉइस का नंबर क्या है, जीएसटीआईएन क्या है, ये सब बताना है। पर्टिकुलर्स, पर्टिकुलर्स मतलब क्या क्या बेचा गया था। एक मोबाइल बैटरी थी जिसका रेट था दो सौ रुपए, उसके ऊपर GST था ट्वेल्व परसेंट। एचएसएन, अभी मैंने आपको बताया कि नाम से पता नहीं चलेगा, लेकिन एचएसएन से पता चलता है कि वो चीज पे कितना GST लगेगा। तो इन लोगों ने एचएसएन आपको दिया हुआ है क्योंकि आपको बाय हार्ट नहीं करना। अगर एचएसएन नहीं दिया होता तो आप जो ये टैक्स इनवॉइस बनाते उसमें एचएसएन नहीं लिखते। इन्होंने दिया है इसलिए हम लोग एचएसएन लिख देंगे, ठीक है। अगर आपको चाहिए ना तो गूगल पे सर्च करो एचएसएन 8507 GST, तो आपको दिख जाएगा कि एचएसएन 8507 में क्या-क्या चीजें आती हैं। ओके, ये एक नॉलेज के लिए चीज है, ऐसा नहीं है कि आपको एग्जाम में इसके बारे में कुछ लिखना है। और एक पीस उसने मोबाइल बैटरी लिया, वैसे ही हेडफोन साढ़े सात सौ का है, उस पर GST अलग है, देखो अठारह परसेंट।
उसका एच एस एन क्या है 8518 और उसका एक पीस है। तो इस चीज का एक बिल बनाना है। हमने ऑलरेडी बिल ये वाले प्रैक्टिस सेट में 4.1 में मैंने आपको ये पूरा बिल समझाया था कि सीरियल नंबर, एचएसएन कोड, नाम लिखना है, रेट लिखना है, क्वांटिटी लिखना है, टैक्सेबल अमाउंट लिखना है, फिर सीजीएसटी एसजीएसटी का अलग अलग कॉलम बनाना है, लेकिन पूरा कॉलम सेम होगा। देखो 2.55, 2.55, 14 11.2, 14 11.2, लास्ट में जब टोटल आएगा ना टैक्स का, वो भी देखो इधर 41.7, 41.7, अलग अलग बनाना है लेकिन है सेम, खाली ऊपर सीजीएसटी लिखने का, इधर एसजीएसटी लिखने का। फिर टोटल में क्या करते थे हम, ये जो टैक्सेबल अमाउंट है प्लस ये पांच रुपया प्लस ये पांच रुपया करके जो है वो लिख देते थे, ठीक है। तो यहाँ पे ये सारी चीजें लिखनी है। ये जो GSTIN होता है ना, ये 15 डिजिट का एक कोड होता है, उसमें जो पहले दो डिजिट होते हैं ना वो बताता है कि स्टेट कौन सा है। 27 मतलब Maharashtra का कोड है, नंबर देख के ही समझ जाता है। अगर आपने यहाँ पे Maharashtra लिखा तो कितना बड़ा कोड हो जाएगा यार, खाली 27 लिखा तो कंप्यूटर को समझ जाएगा अच्छा ये Maharashtra का GST है। उसके बाद के जो 10 डिजिट है ना, वो 10 डिजिट पैन नंबर है, जो भी वो फर्म का डायरेक्टर या प्रोपराइटर है उसका पैन नंबर, या कंपनी जो है वो कंपनी का पैन नंबर है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे जो डिजिट्स Z, ये एक सेव करके रखा गया है, आगे फ्यूचर में कुछ यूज करेंगे इसका। और ये जो है वो चेकसम है। चेकसम माने ये नंबर बताता है कि आगे का जो नंबर है पूरा वो फालतू में ऐसे ही किसी ने कुछ बना दिया है कि एक्चुअल का सही नंबर है। जैसे किसी ने ऐसे रैंडम बनाया, ये रैंडम है देखो 27 ABCD, ये किसी का नंबर नहीं हो सकता। तो ये जो नंबर है ना लास्ट वाला, ये 14 नंबर्स चेक करके बताता है कि ये सही है कि नहीं। आपको एग्जाम में कुछ चेक नहीं करना है, आप रैंडम कुछ भी नंबर लिख दो, 27 लंका 1234 खोली, कुछ फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। बट 15 डिजिट का लिखना, उससे बड़ा मत लिखना, ओके। तो और फॉर्मेट यही फॉलो करते हो तो ज्यादा अच्छा है, 27 ही लिखो बिकॉज आप Maharashtra के बच्चे हो। बीच में A B C D E 1 2 3 4 H 1 Z 5 6 7, आपको 7 अच्छा है तो 7 लिख देना वहां पे, ठीक है। ये जेड चेंज मत करना, ये जेड ही रखना है, ओके। ये सप्लायर मतलब यहाँ पे सप्लायर का एड्रेस, इनवॉइस नंबर मतलब इनवॉइस का नंबर कुछ भी हो सकता है, इनवॉइस डेट आप कभी भी की बना सकते हो, और जो आइटम्स हमारे बिल में वो लिखनी, ये वाली नहीं लिखनी, ठीक है। तो ये 4.2 में जब मैं करूंगा तो ये इनवॉइस कैसे बनेगा, पहले ये कैलकुलेशन मैं आपको करके बता देता हूँ, बिकॉज डायरेक्टली बिल में करूंगा तो हो सकता है शायद आपको नहीं समझ में आए। देखो यहाँ पे 12% GST है 200 रुपए पे, बट हमको बिल में CGST और SGST लिखना पड़ता है। तो अगर GST 12 है तो CGST कितना होगा, CGST और SGST होगा 12% अपॉन 2, ये रफ में कर रहा हूं, कितना आ जाएगा 6%। तो मुझे कैलकुलेट करना है CGST equal to SGST equal to 6% of कितना भाई, दो सौ रुपए की बैटरी है, तो ऑफ 200, 6% मतलब सिक्स अपॉन हंड्रेड, ऑफ मतलब मल्टीप्लाई 200, 0 0 कट, 0 0 कट, सिक्स टू जार ट्वेल्व रुपीज। तो CGST बारह रुपए, SGST भी बारह रुपए, ये बिल में मैं अलग से लिख दूंगा। दोनों का रेट क्या है? 6%, 6%। वैसे ही हेडफोन का क्या आएगा? 18% है ना GST, तो CGST 9%, SGST भी 9%, वो 9% हम 750 पे कैलकुलेट कर लेंगे और उसका वैल्यू लिख देंगे। ठीक है, तो कैलकुलेशन क्या आएंगे देख लो एक बार। ऐसे आएंगे calculation. Rate of mobile battery which is taxable value 200 rupees, rate of CGST क्या होगा? बारह अपॉन दो, because GST बारह दिया हुआ है, बारह अपॉन दो हो जाएगा 6%। CGST 6% of 200, calculate करके बारह रुपये आए, तो मैं बोल सकता हूँ CGST equal to SGST equal to 12 rupees. Similarly headphone का कैलकुलेट किया, उसका टैक्सेबल वैल्यू 750 दिया है, उसका CGST क्या आएगा? उस पर GST 18% है, तो 18 divide by two which is 9%। CGST calculate किया 9% ऑफ 750, क्योंकि उसका टैक्सेबल वैल्यू 750 है। 9% इज नाइन अपॉन हंड्रेड इंटू 750। इसको जब कैलकुलेट करोगे तो आपको आएगा 67.5। अगर कैलकुलेशन नहीं समझता है तो देख लो, ये जीरो के साथ ये जीरो कट किया, फाइव टू ज़ार टेन, फाइव फिफ्टीन ज़ार सेवेंटी फाइव, क्या आ गया आपको? फिफ्टीन नाइन ज़ार one thirty five divide by two, one thirty five divide by two यहाँ पे सॉल्व कर लेना, टू सिक्स ज़ार ट्वेल्व, वन आया फिफ्टीन, टू सेवन ज़ार फोर्टीन, वन डेसिमल डाला, जीरो डाला, टू फाइव ज़ार टेन, तो आपके पास बचा 67.5, वही है अपना CGST। बट आपको CGST और SGST दोनों लिखना है बिल में, तो दोनों इक्वल होता है, ऐसे लिख दिया। ठीक है, अब इसका इनवॉइस कैसे बनेगा देखो। अब इसका इनवॉइस ऐसे बनेगा, नाम उन्होंने दिया नहीं था, सप्लायर लिखा था, आप नाम कुछ भी लिख सकते हो, आपका भी लिख सकते हो। तो मैंने यहाँ पे लिखा है रोहित कोहली मोबाइल्स, समझ में आया ना किसका नाम लिखा है, और वानखेड़े स्टेडियम का एड्रेस लिखा है, वर्ल्ड कप चल रहा है। ठीक है, यहाँ पे मोबाइल नंबर कुछ भी लिखा है, ईमेल भी कुछ भी लिख दिया। आप यहाँ पे कुछ भी लिख सकते हो, कुछ भी का मतलब कुछ भी ऐसे मत लिख देना, ठीक है, कोई तो एक एड्रेस लिख देना, अपने घर का भी मत लिखना, क्यों बताना है किसी को, स्कूल का एड्रेस लिख देना। ठीक है, आपके नाम की दुकान बना देना। फिर GSTIN, ये सैंपल जो GSTIN दिया है वही लिख दिया। इनवॉइस नंबर मैंने लिखा है WC two zero two three, text book में GST two zero two two three दिया था, आप कुछ भी लिख सकते हो, मैंने वर्ल्ड कप 2023 लिखा है। ठीक है, इनवॉइस डेट फाइनल की डेट लिखी है, वर्ल्ड कप फाइनल की, आप कोई भी डेट डाल सकते हो। फिर क्या लिखना है, serial number, HSN code. HSN code मैंने आपको बताया क्या होता है। HSN code हर एक आर्टिकल का डिफाइंड है, आप खुद से नहीं बनाते, ये रैंडम चीज नहीं है। ठीक है, लेकिन आपको याद नहीं रखना है, जो आपको क्वेश्चन में दिया है वही लिखना है। अगर नहीं दिया होता क्वेश्चन में तो ये कॉलम मत बनाना। ठीक है, नेम ऑफ प्रोडक्ट, रेट क्या है, क्वांटिटी क्या है, टैक्सेबल अमाउंट क्या है, CGST SGST का कॉलम बना दिया और टोटल रुपीज। ये वन मोबाइल बैटरी का HSN code दिया था क्वेश्चन में 8507, आइटम का नाम मोबाइल बैटरी, उसका रेट है 200 रुपया, एक पीस लिखा हुआ था क्वेश्चन में इसलिए वन। टैक्सेबल अमाउंट क्या है 200, क्यों? क्योंकि अगर यहाँ पे क्वांटिटी 2 होती तो टोटल प्राइस क्या होता 200 इंटू टू फोर हंड्रेड।
ठीक है, आपको ऐसा लगेगा सर ये वाला कॉलम और ये वाला कॉलम सेम तो है, क्यों बनाया? बिकॉज क्वांटिटी के हिसाब से चेंज होता है। आप कभी सुपरमार्केट या कहीं पे जाओ, आपको समझेगा कि क्वांटिटी अगर दो होती तो यहाँ पे दो लिखा होगा, फिर मल्टीप्लाई करके आंसर देंगे। अगर ये 750 तीन हेडफोन लिए होते तो 753 जो भी आता है, तीन हेडफोन लेंगे तो पापा एक कान के नीचे देंगे, लेकिन समझ में आया ना क्या बोल रहा हूँ। तो ये टैक्सेबल अमाउंट अलग से लिखना है। CGST SGST मैंने आपको कैलकुलेट करके बता दिया, सिक्स परसेंट सिक्स परसेंट था और कितना आया था बारह बारह रुपए। ओके, वैसे जब हेडफोन का बनाओगे तो उसका नाइन परसेंट नाइन परसेंट था रेट, रेट परसेंटेज में, और नाइन परसेंट कितना आता था sixty seven point five, sixty seven point five. Total क्या होता है, ये दो सौ प्लस बारह प्लस बारह कितना हुआ दो सौ चौबीस, seven fifty plus sixty seven point five plus sixty seven point five eight eighty five. नीचे टोटल रुपीज जब लिखेंगे तो इसका टोटल करेंगे टैक्स का 79.5 सेंट्रल को जाएगा CGST, सेम 79.5 स्टेट को जाएगा, और ये पूरा टोटल करेंगे तो आएगा 1109। ठीक है, एक्चुअल में देख रहे थे तो आपको 950 रुपीज का पड़ रहा था टोटल हेडफोन और मोबाइल बैटरी मिला के, लेकिन GST कौन देगा चाचा, GST भी भरना पड़ेगा, तो टोटल बिल आपका बनेगा 1109 रुपीज का। तो ऐसे बनाना है इनवॉइस। अब कुछ बच्चे पूछेंगे सर ये याद करना पड़ेगा, ये यार याद तो करना पड़ेगा और कोई ऑप्शन है नहीं, आप खुद कंप्यूटर तो है नहीं कि ऑटोमेटिकली जनरेट हो जाए, तो आपको ये टेबल बनाने की प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। ये फ्री के मार्क्स है, फ्री। अगर ये 4 मार्क के लिए क्वेश्चन आया तो सोचो एक फालतू सा टेबल बनाने के लिए एड्रेस भी खुद से सोचा है, जीएसटीआईएन खुद से सोचा है, इनवॉइस नंबर खुद से सोचा है, इनवॉइस डेट खुद से सोचा है। ठीक है, ये एक स्टैंडर्ड टेबल बनाने के पूरे मार्क्स मिल रहे हैं, इससे इजी क्वेश्चन एग्जाम में आ ही नहीं सकता। ओके, तो परसेंटेज कैलकुलेट करने के मार्क्स हैं यार, अच्छे से ये प्रैक्टिस करो, याद करो ये इनवॉइस कैसे बनाना है, बस 3-4 बार करोगे तो आ जाएगा। ठीक है, ये दो कॉलम तो सेम टू सेम है, डन। तो ये हो गया इसका सोल्यूशन। कर लो कॉपी फटाफट से, अच्छे से स्केल से बनाना, ऐसे ऐसे टेढ़ी मेढ़ी लाइन मत बनाना, और मिस्टेक हुआ तो फिर से बनाना, बट अच्छे से एक बार इनवॉइस बना लो। यहां पे ऊपर लिखना tax invoice of goods purchase. आगे बढ़ते हैं, सेवेंथ क्वेश्चन में दिया है prepare business to business tax invoice. Business to business माने एंड में हमने कस्टमर को नहीं बेचा है, एंड में भी हमने एक बिजनेस को बेचा है, तो उसका भी जीएसटीआईएन नंबर होगा। ठीक है, बस उतना ही डिफरेंस है, बाकी कोई डिफरेंस नहीं। अगर वो बिजनेस है तो उसका एड्रेस वेड्रेस सब लिखना पड़ेगा। ठीक है, आप डीमार्ट में जाके कुछ खरीदते हो तो आपका एड्रेस थोड़ी ना लिखते हो बिल पे, नहीं लिखते ना। एक बार ट्राई करना कोई सुपरमार्केट में या मेडिकल में जाके, जब आपको कंप्यूटर में से बिल निकाल के देगा GST के साथ वाला, तो आपका एड्रेस नहीं पूछता वो। लेकिन अगर आप एक बिजनेस है, आप होलसेलर के पास खरीदने जाओगे तो वो आपका एड्रेस भी पूछेगा, आपका जीएसटीआईएन नंबर भी पूछेगा। ओके, बस उतना ही डिफरेंस है कि जो बिजनेस टू बिजनेस होता है ना, उसमें डिटेल ज्यादा मांगी जाती है। क्या डिटेल्स हो देख लो, एकदम टाइम पास है, बट टेंशन मत लो ये वर्ड देख के।
As per the details given below, name of supplier, address, date as per your choice. Supplier का name, address, state, GSTIN, invoice number, date. Recipient जिसको बेचा वो भी एक बिजनेस है, तो उसका name, address, state, GSTIN। तो दो GSTIN लिखने हैं यहाँ पे। ओके, आइटम्स दी गई है, उसका HSN भी दिया गया है, आइटम के रेट दिए गए हैं और GST भी दिया गया है। अब यहाँ पे देखो पेंसिल बॉक्स 100 है, रेट पर पीस 20 रुपए है, तो टोटल कितना होगा, 20 इंटू सौ, दो हजार रुपए। जिगसॉ पजल 50 पीस है, एक का 100 रुपया है, तो टोटल कितना होगा, 50 इंटू हंड्रेड, पांच हजार रुपए। अभी आपको समझा, मैंने बोला था ना टैक्सेबल वैल्यू का कॉलम अलग क्यों बन रहा है, क्योंकि रेट और टैक्सेबल वैल्यू हो सकता है अलग हो, यहाँ पे आइटम ज्यादा है, ठीक है। तो इसका इनवॉइस मैं डायरेक्टली आपको बना के दे रहा हूँ, जो इसका कैलकुलेशन है वो आप खुद से कर सकते हैं, बिकॉज मैंने ऑलरेडी आपको बहुत सारे क्वेश्चंस कैलकुलेशन वाले बता दिए, ठीक है। HSN नंबर भी दिया हुआ है, तो इसका इनवॉइस कैसे आएगा देखो, तो ऐसे आएगा tax invoice of goods purchase. Supplier और रेसिपिएंट दोनों की सारी डिटेल्स आपको लिखनी पड़ेगी, दोनों का GSTIN भी लिखना पड़ेगा, ठीक है। ये देखो मैंने सेम GSTIN पहले वाला कॉपी किया और सेकंड वाले में खाली ये 3 4 को 7 8 बना दिया। सेम टू सेम मत लिखना, सप्लायर और रेसिपिएंट का GSTIN सेम नहीं हो सकता, ठीक है। खाली ये दो चीज चेंज करिए, ये सब चेंज मत करना। लास्ट का नंबर चेंज करना है तो 5 की जगह पे यहाँ पे 7 डाल सकते हो, ओके। फालतू में ऑर्डर चेंज करोगे तो आपको और एक GSTIN नंबर का फॉर्मेट देखना पड़ेगा, इसलिए ऐसे चेंज कर दो। सप्लायर का नाम मैंने रखा है शमी सिराज मोबाइल्स। सिक्स्थ वाले क्वेश्चन में देखा क्या मैंने क्या रखा था नाम, वैसे ही कुछ भी नाम रख सकते हो। फिर से वानखेड़े स्टेडियम का एड्रेस दे दिया। रेसिपिएंट का नाम रखा राहुल कुलदीप धोनी। राहुल कुलदीप धोनी कौन है भाई? Invoice number same world cup 2023 और वर्ल्ड कप फाइनल की डेट डाल दी। अब यहाँ पे देखो सेम पूरा बन रहा है, कोई डिफरेंस नहीं है, सेम सिक्स क्वेश्चन जैसा। फर्स्ट और सेकंड, इसका HSN कोड दिया हुआ है। Pencil box, jigsaw puzzle. Pencil box का रेट कितना था, 20 रुपया पर बॉक्स। जिगसॉ पजल का 100 रुपया पर बॉक्स। कितनी क्वांटिटी थी, 100 पेंसिल बॉक्स लिया है उसने। बिजनेस है ना, ये अपनी दुकान पे बेचने वाला है लेके, एक पेंसिल बॉक्स थोड़ी ना ले रहा है कस्टमर जैसे। तो टोटल टैक्सेबल अमाउंट क्या होगा, 20 रुपया एक का और टोटल 100, तो 20 इंटू सौ, twenty into hundred is two thousand. वैसे 100 एक का 50 टोटल क्वांटिटी, 100 इंटू फिफ्टी, फाइव थाउजेंड। इस पे GST दिया हुआ था 12% का, तो CGST होगा 6%, SGST भी होगा 6%। इस पे GST दिया था फिर से 12% का, तो CGST 6%, ये भी 6%। 6% कैलकुलेट करो 2000 का, 6% ऑफ 2000, 6 अपॉन 100 इंटू 2000, 0 0 कट, सिक्स ट्वेंटी जार वन ट्वेंटी, तो ये आ गया 120। सिमिलरली इधर भी 120। ये टोटल कैसे आएगा, 2000 प्लस 120 प्लस ये वाला 120, तो आ जाएगा 2240। सिमिलरली पेंसिल के लिए 6% जब 5000 का कैलकुलेट करोगे तो आपका आएगा 300, यहाँ पे भी 300। ये टोटल कैसे आया, 5000 प्लस 300 प्लस 300, 5600। फिर टोटल रुपीस में किस चीज़ का टोटल डालेंगे, टैक्स का, 300 प्लस 120, 420, 420 ही कर रहा है ये, ये भी 420, और इन दोनों का टोटल आया 7840।
यहाँ पे देख के लगता है कि सात हजार रुपये ही भरने वाला है वो, नहीं, टैक्स भी भरना पड़ेगा, total seven eight four zero rupees भरना पड़ेगा। ठीक है, तो ये बन गया आपका पूरा invoice. B to B, business to business होगा तब रेसिपिएंट का भी पूरा डिटेल्स लगेगा और GSTIN भी लगेगा। ठीक है, क्योंकि बहुत सारा माल खरीद रहा है, बहुत सारा माल खरीदेगा तो गवर्नमेंट के पास पूरी इंफॉर्मेशन होनी चाहिए कि कहां से कितना माल जा रहा है। ओके, ये सारी डिटेल्स नहीं होगी ना, सपोज इसने ये सब नहीं बनाया तो शमी सिराज मोबाइल्स पे जब गवर्नमेंट पूछताछ करेगी तो बोलेगी भाई तूने माल किसको बेचा, बता तो सही, तुझे पता होना चाहिए ना इतना माल कहाँ गया। ठीक है, तो ये सब लिखना पड़ेगा। GSTIN भी आएगा। जब बी टू सी बनाएंगे कस्टमर के लिए तब आपको ये रेसिपिएंट की डिटेल्स नहीं, खाली नाम लिखेंगे तो भी चलेगा। मैंने इसके पहले वाले क्वेश्चन में नाम लिखा था, आपने पढ़ा था ना। ये चीजें तो कंपलसरी है और ये भी पूरा कंपलसरी है, बनाना ही पड़ेगा। ऐसे मत सोचो सर ये मैं ये नहीं लिखूंगा तो चलेगा, नहीं, नहीं चलेगा, सब कुछ लिखना है। ये टोटल रुपीज भी लिखना है आपको, ठीक है, और ये ऊपर भी लिखना है tax invoice of goods purchase. चलो फटाफट से वीडियो पॉज करके कॉपी करो। इसका कैलकुलेशन जो है ना वो कुछ जगह पर बताते हैं, कुछ जगह पर नहीं बताते हैं, बट मैं तो बोलता हूँ कैलकुलेशन अलग से एक पेज पे करो ताकि यहाँ पे मिस्टेक ना हो। जैसे मैंने सिक्स क्वेश्चन में आपको करके बताया था कैलकुलेशन, सेम वे इसका कैलकुलेशन भी आप करके बताओ। हो गया, कर लिया ना कॉपी? तो आज के lecture में, lecture 2 में मैंने आपको 4.2 का third, fourth, fifth, six and seventh ये सारे क्वेश्चंस करा दिए एंड इसी के साथ हमारा प्रैक्टिस 4.2 होता है खत्म। तो Financial Planning के दो प्रैक्टिस सेट एकदम डिटेल में हर एक क्वेश्चन हमने सॉल्व किया है। अगर आप अच्छे से देखेंगे हर एक वीडियो तो आपको ये दोनों प्रैक्टिस सेट का एक भी क्वेश्चन ऐसा नहीं होगा जो नहीं समझेगा। इसके बेसिस पे अलग क्वेश्चन कुछ पूछा तो वो भी आपको आएगा, इसलिए कॉन्सेप्ट अच्छे से समझो ताकि ये चैप्टर का क्वेश्चन आए तो फुल मार्क्स मिलना चाहिए। ये चैप्टर लाइफ में आगे जाके काम आने वाला है, इसलिए तो ठीक से करना ही है। ठीक है, तो आज का वीडियो यहीं पे खत्म करते हैं। lecture अगर पसंद आया तो लाइक जरूर करें, लिंक अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप पर शेयर करें ताकि उनको भी प्रैक्टिस सेट 4.2 अच्छे से समझ में आ जाए। अगर आपने चैनल को ऑलरेडी सब्सक्राइब कर दिया है तो thank you, नहीं किया है तो क्यों वेट कर रहे हो? नीचे सब्सक्राइब का बटन है उस पर क्लिक कीजिए, बाजू में बेल आएगा वो भी घंटी बजा दीजिए ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूं आपको नोटिफिकेशन आ जाए और आप वो इंपॉर्टेंट lecture मिस ना करें। कमेंट्स में मुझे जरूर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। मैं हर कमेंट पढ़ता हूं और मुझे कमेंट्स पढ़कर बहुत खुशी होती है, तो आपके लिए नहीं मेरे लिए कमेंट कीजिए अगर आपको समझ में आया तो। Thank you so much for watching this video.